भगवान शिव ने क्यों किया था सुदामा का वध? क्या कारण रहा होगा? स्वर्ग के एक विशेष भाग गोलोक में सुदामा और विराजा रहते थे। सुदामा को विराजा से प्रेम हो गया था, लेकिन विराजा कृष्ण जी को चाहती थी। एक दिन राधा ने कृष्ण और विराजा को प्रेम में लीन देख लिया। इससे गुस्से में आकर राजा ने विराजा को पृथ्वी पर आने का श्राप दे दिया। विराजा का जन्म धर्मध्वज के यहाँ तुलसी के रूप में हुआ था। राजा ने क्रोध में सुदामा को भी श्राप दिया था। इसके चलते सुदामा का जन्म राक्षस राज दंभ के यहाँ शंखचूर्ण के रूप में हुआ था। पृथ्वी पर शंखचूर्ण का तुलसी से विवाह हुआ। शंखचूर्ण ब्रह्मा जी का भक्त था। उसने तपस्या करके ब्रह्मा जी से अजेय होने का वरदान हासिल कर लिया था। इसके कुछ समय बाद ही शंखचूर्ण ने तीनों लोकों पर अपना स्वामित्व स्थापित कर लिया। शंखचूर्ण के अत्याचारों से मनुष्य से लेकर देवता भी परेशान हो उठे। देवताओं ने इसके लिए Shiv जी से मदद मांगी, लेकिन शंखचूर्ण को श्री कृष्ण की कवच और तुलसी के पतिव्रत धर्म की प्राप्ति की वजह से Shiv जी उसका वध नहीं कर पाए। इस पर विष्णु जी ने ब्राह्मण का रूप धारण कर शंखचूर्ण से श्री कृष्ण का कवच दान में ले लिया। साथ ही शंखचूर्ण का रूप धरकर तुलसी के सील का हरण भी कर लिया। इस मौके पर Shiv जी ने शंखचूर्ण को अपने त्रिशूल से भस्म कर दिया। इस प्रकार से Shiv जी ने सुदामा के पुनर्जन्म का वध किया था।